सभी को मेरा राम राम। आज हम लंब के विषय में थोड़ा डिस्कस करते हैं कि लंब क्या है। वैसे तो लंब की एक ही परिभाषा है, पर लंब से संबंधित और कितने प्रश्न हमारे बनते हैं उस विषय में थोड़ा सा हम विस्तार से आज उस पर ऊपर चर्चा करते हैं कि लंब, वैसे लंब होता क्या है। तो सबसे पहले तो लंब हम किसे कहते हैं, तो लंब जो है त्रिभुज के शीर्ष से आधार पर खींची गई सीधी रेखा जो 90 डिग्री की हो को लंब कहते हैं। तो बहुत सिंपल है, जैसे ये आप चित्र में देख रहे हैं त्रिभुज बनी हुई है ए बी सी, तो इस त्रिभुज में एक रेखा दी हुई है ए डी, तो ये जो रेखा है ये ए डी है, ये है लंब, ये 90 डिग्री का है। बी डी पे जो ये कोण बन रहा है ना, आप देख रहे हैं ये जो डी पे कोण बन रहा है ये है 90 डिग्री का कोण, तो इसे हम कहते हैं त्रिभुज का लंब। अब लंब से संबंधित और कौन-कौन से प्रश्न बनते हैं, जैसे लंब से संबंधित एक प्रश्न बनता है कि समबाहु त्रिभुज के सभी तीनों लंबों की लंबाई समान होती है। तो ये विशेष ध्यान रखना है कि यदि समबाहु त्रिभुज है तो उसमें जितने भी लंब हो गए उनकी लंबाई हमेशा इक्वल होती है, बराबर होती है। दूसरा प्रश्न इससे बनता है कि समबाहु त्रिभुज के किसी भुजा पर शीर्ष से डाला गया लंब उस भुजा का मध्यिका भी होता है। तो ये अगर समबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु विषमबाहु में ये फैक्ट नहीं चलता है, बट यदि समबाहु त्रिभुज है तो वो जो है किसी भी भुजा पर अगर डलता है तो उसकी मध्यिका भी होता है। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं ये त्रिभुज बनी हुई है, तो इसमें ए डी जो है ये लंब है, एक्चुअल में तो ये लंब है, बट ये बी सी रेखा को दो बराबर भागों में बांट रहा है, क्योंकि मध्यिका की परिभाषा यही है कि जिस कोण से निकलती है तो उसके सामने वाली भुजा को, कोण के सामने वाली भुजा को दो भागों में वो बांटती है, तो वो है मध्यिका। तो ये जो है रेखा है, ये भी बी सी जो रेखा है उसको ये लंब जो हमने खींचा हुआ है उसको दो बार बराबर भागों में बट रही है, रेखा दो बराबर भागों में बट रही है, तो ये इसका लंब तो है, ये साथ में मध्यिका भी है। अगला इसमें एक प्रश्न और बनता है कि समद्विबाहु त्रिभुज के समान कोणों वाले शीर्ष से समान भुजा पर खींचा गया दोनों शीर्ष लंब की लंबाई समान होती है एवं असमान कोण से असमान भुजा पर खींचा गया शीर्ष लंब मध्यिका भी होता है और कोण का अर्धक भी होता है। तो सबसे पहले हम इसको विस्तार से समझते हैं। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, ये आपके पास त्रिभुज बना हुआ है ए बी सी। सबसे पहले ये आप ये मान के चलिए कि ये हमारे पास एक समद्विबाहु त्रिभुज है, इसकी ए और बी और ए और सी ये दो भुजाएं बराबर है और जो बी और सी भुजा है ये इन दोनों भुजाओं से छोटी है। तो ये क्या कह रहा है कि जो बी कोण से और सी कोण से इसके लंब निकल रहे हैं, मतलब कि बी डी और सी ई, ये जो लंब है इनकी लंबाई बराबर है, इक्वल है, क्योंकि इनकी जो आधार की जो भुजा है ऊपर को जो भुजा जा रही है इनकी लंबाई बराबर है, तो इसलिए इनके जो लंब निकलेंगे उनकी लंबाई भी इक्वल होगी। जो लंब है ए आपके पास एफ, जो ए एफ है इन दोनों से या तो ज़्यादा बड़ा होगा या छोटा होगा, क्योंकि जिस भुजा पे ये जा रहा है वो भुजा छोटी है और जिस कोण से जा रहा है वो कोण भी अलग है, मतलब इन दो कोणों से या तो बड़ा है या छोटा है। तो ये बात समझ आ गई। अब ये क्या कह रहा है कि समद्विबाहु त्रिभुज में ये तो होता ही है कि दो जो समान भुजाओं के जो लंब है वो बराबर होंगे, बट ये कह रहा है कि वो मध्य का भी होता है, जो तीसरा रह गया, ये जो तीसरा हमारा रह गया मतलब ए एफ जो ये रह गया, ये मध्य का भी है और अर्धक भी है। अब ये अर्धक और मध्य का कैसे, इसको थोड़ा अलग से हम आराम से थोड़ा सा और समझते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि मध्य का कैसे। तो जब ये ए एफ रेखा बी सी रेखा पे आ रही है, बी सी रेखा को काट रही है, तो ये बी सी रेखा को बराबर भागों में बांट रही है। तो मध्यिका की भी यही परिभाषा है कि कोण के सामने वाली भुजा को दो बराबर भागों में बांटता है, तो ये भी दो बराबर भागों में बांट रहा है, तो इसलिए ये मध्यिका भी है। और ये कह रहा है कि कोण का अर्धक भी है, अर्धक होता है कोण को आधा करने वाली भुजा, वो कोण के अर्धक होती है। तो जो ये ए कोण है, ये जो ए कोण है, ये इस कोण को दो बराबर भागों में भी बांट रही है ए एफ रेखा। तो जो ए एफ रेखा हमारी है ये इस कोण को दो बराबर भागों में बांट रही है। तो ये फैक्ट है कि यदि समद्विबाहु त्रिभुज है तो उसके दो लंब बराबर होंगे, बट जो तीसरा लंब होगा वो मध्य का भी होगा और अर्धक भी होगा। तो ये आपने बहुत अच्छे से समझना है, हम सबने ये समझना है कि ये फैक्ट जो है वो समद्विबाहु त्रिभुज में होता है। अगला फैक्ट है कि विषमबाहु त्रिभुज के तीनों लंब असमान लंबाई के होते हैं। तो यदि विषमबाहु त्रिभुज है तो उसके लंब जो होंगे उनकी लंबाई हमेशा अलग-अलग होगी, छोटी बड़ी होगी, समान नहीं होगी। अगला फैक्ट है कि न्यून कोण त्रिभुज में सभी तीन लंब त्रिभुज के अंदर होते हैं। तो यदि हमारे पास न्यून कोण त्रिभुज है तो जितने भी उसके लंब होंगे निकलेंगे वो सभी लंब जो है वो त्रिभुज के अंदर ही होंगे, वो त्रिभुज से बाहर नहीं होंगे। तो ये था न्यून कोण का। अगला हम देखते हैं समकोण का।
समकोण त्रिभुज में समकोण बनाने वाली दो भुजाएँ ही लंब होती हैं और समकोण बनाने वाले शीर्ष से कर्ण पर डाला गया लंब त्रिभुज के अंदर होता है। तो जो समकोण त्रिभुज होती है उसका जो कर्ण होता है, जैसा आप चित्र में देख रही है, कर्ण है आपका ए सी, इस पे जो लंब डला हुआ है ये हमेशा त्रिभुज के अंदर ही होता है, त्रिभुज के बाहर नहीं होता है। और यही दो भुजाएं हैं जो आपस में लंब है, जैसे ए बी और बी सी, ये भुजा ये जो है क्या बोलते हैं, आपस में लंब है। ये नब्बे डिग्री का कोण ऊपर को भी नब्बे डिग्री का बनेगा, नीचे को भी, और जो ये बी डी रेखा है ये भी, ये जो है इसके ऊपर लंब बना हुआ है, तो इसके अंदर ही रहेगा, ये त्रिभुज के बाहर नहीं जाएगा। तो समकोण त्रिभुज का जो लंब होता है वो त्रिभुज के अंदर ही होता है, और यही दो भुजाएं है एक दूसरे पे ये लंब होती है। अगला है अधिक कोण त्रिभुज। तो अधिक कोण त्रिभुज में दोनों न्यून कोण वाले शीर्ष से खींचा गया लंब त्रिभुज के बाहर होता है, जबकि अधिक कोण वाले शीर्ष से खींचा गया लंब त्रिभुज के अंदर होता है। तो ये बहुत ज़रूरी समझना है, हम इसको थोड़ा और विस्तार से समझते हैं। जैसे हमारे पास एक त्रिभुज बनी हुई है ए बी सी, तो इसमें ए और सी जो कोण बने हुए हैं ये दोनों न्यून कोण है, और जो बी कोण है ये हमारे पास अधिक कोण है। तो जो बी कोण के सामने वाली रेखा है ए सी, तो ये है कर्ण इस त्रिभुज का। तो बी कोण से जो हम लंब खींचेंगे वो कर्ण तक जाएगा और ये त्रिभुज के अंदर होगा। पर यदि हमने ए से और सी से लंब खींचने है तो हम ए और सी से लंब कैसे खींचेंगे? सबसे पहले जैसे हमने ए से लंब खींचना है तो हमने बी और सी रेखा को आगे बढ़ाना है, डॉटेड, और ए से जब हम नीचे को लंब गिराएंगे तो ये त्रिभुज के बाहर आ जाएगा। जैसे आपके पास ये पॉइंट डी आ गया है, बी रेखा को हमने बाहर को बढ़ा दिया, ए रेखा से हमने नीचे को लंब गिराया है, तो ये जो हमारा डी पॉइंट आया है ये त्रिभुज के बाहर आया है, तो ये एक न्यून कोण का जो लंब है हमारा बाहर आ गया है। अब हम देखते हैं सी कोण। सी कोण से यदि हमने लंब खींचना है तो हमारे को ए और बी रेखा को आगे बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। इसके ऊपर हमने सी से लंब डालना है, तो जब हम इसके ऊपर सी से लंब डालेंगे तो ये पॉइंट हमारे पास आ जाएगा एफ। जो ये एफ पॉइंट हमारे पास आ रहा है ये भी त्रिभुज के बाहर आ रहा है, और ये सी जो आपका कोण है इसका लंब है। इस तरह से आप जान सकते हैं कि यदि अधिक कोण त्रिभुज है उसके दो लंब जो है वो त्रिभुज के बाहर होते हैं, और जो अधिक कोण वाला त्रिभुज है वो त्रिभुज जो है वो त्रिभुज के अंदर होता है। ये लंब इस त्रिभुज के अंदर होता है। तो ये बहुत फैक्ट है। प्रश्न किसी तरह का भी आ सकता है कि ऐसी त्रिभुज बताइए जिसके दो लंब उसके बाहर होते हैं, तो अधिक कोण त्रिभुज है। या ये कह सकते हैं कि अधिक कोण त्रिभुज में कौन से कोण ऐसे होते हैं जिनके लंब बाहर होते हैं, तो जो न्यून कोण होते हैं उनके लंब हमेशा त्रिभुज के बाहर होते हैं। तो इस तरह का प्रश्न इससे आ सकता है। अगला एक फैक्ट है कि सबसे बड़ी भुजा पर सबसे छोटा शीर्ष लंब और सबसे छोटी भुजा पर सबसे बड़ा शीर्ष लंब होता है। तो ये बिल्कुल फैक्ट है। जैसे आपके पास एक अधिक कोण त्रिभुज है तो इससे यदि हम लंब खींचते हैं तो जो इसके कर्ण पर लंब जाएगा वो उसकी हाइट हमेशा जो है वो छोटी होगी। सबसे बड़े कोण के सामने जो है सबसे छोटा शीर्ष होता है, और सबसे छोटे शीर्ष के जो कोण के सामने होता है वो भुजा के सामने या कोण के सामने आप ले सकते हैं, तो वो सबसे बड़ा लंब होता है। तो ये बिल्कुल फैक्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और शीर्ष के सम्मुख भुजा को जोड़ने वाली सभी रेखाएं, रेखाओं में लंबवत रेखा सबसे छोटी होती है। तो जितने भी शीर्ष है, शीर्ष को जोड़ने वाली जितनी भी रेखाएं हैं, उन रेखाओं में जो लंब होता है वो हमेशा सबसे छोटा होता है। तो ये भी बहुत बड़ा फैक्ट है। और इसी तरह से और फैक्ट को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल पर बने रहें, बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thanks for watching my channel drawing study.